नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की ये वीडियो है DSSSB के पोस्ट कोड छत्तीस बटे इक्कीस TGT natural science female. दोस्तों DSSSB ने आज TGT natural science female post code के लिए फाइनल जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया है। इसी के साथ साथ दोस्तों DSSB ने REJECTION NOTICE भी जारी किया है इसी पोस्ट के लिए। तो पहले फाइनल रिजल्ट देख लेते हैं दोस्तों, कितने कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं, उन सभी के रोल नंबर इस नोटिस में लिखे हैं। तो दोस्तों मैं सभी कैंडिडेट्स को बहुत ज़्यादा शुभकामनाएँ और बधाई देना चाहता हूँ। जितने भी candidates TGT natural science post के लिए यहाँ पर फीमेल पोस्ट हैं, तो सभी कैंडिडेट्स को बहुत बहुत शुभकामनाएँ और बधाई कि आप सभी का सिलेक्शन यहाँ पर कंफर्म हो चुका है। इसके आगे की जो प्रक्रिया है वो आपके यूज़र डिपार्टमेंट यानी department of education Delhi government द्वारा किया जाएगा। अब नोटिस पढ़ लेते हैं दोस्तों। DSSSB ने एडवर्टाइजमेंट निकाला था जीरो दो बटे इक्कीस, आठ सौ चौबीस वैकेंसी थी दोस्तों, जिनकी कैटेगरी वाइज यहाँ पर, अ, सीटें यहाँ पर लिखी हैं। और TGT natural science female की पोस्ट, अ, पोस्ट थी, अन-, अ, पोस्ट कोड था दोस्तों छत्तीस बटे इक्कीस। इसका जो एग्ज़ाम था छः सितंबर 2021 को लिया गया था। मार्क्स ऑफ द बारह हज़ार छः सौ अट्ठारह, तो टोटल बारह हज़ार छः सौ अट्ठारह कैंडिडेट्स इस एग्ज़ाम में बैठे थे और इनके मार्क्स यहाँ पर अपलोड कर दिए गए थे। अब बात कर लेते हैं दोस्तों रोल नंबर्स की। तो यहाँ पर यूआर कैटेगरी में टोटल 333 कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है, सभी के रोल नंबर यहाँ लिखे हैं। तो अपना रोल नंबर आप चेक कर सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ। इसके बाद दोस्तों ओबीसी कैटेगरी में 94 कैंडिडेट्स का टोटल यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। सभी कैंडिडेट्स को बहुत बहुत बधाई। एससी कैटेगरी में 203 कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है, सभी कैंडिडेट्स को बहुत बहुत बधाई दोस्तों। एसटी कैटेगरी में 124 कैंडिडेट्स का सिलेक्शन हुआ है, अपना रोल नंबर सभी चेक कर सकते हैं। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में टोटल 35 कैंडिडेट्स का यहाँ पर रोल नंबर लिखा है। The selection of the above candidates shall be further subject to thorough verification of the candidature of the candidates by the user department, including the identity of the candidate. तो दोस्तों यहाँ पर आपका DSSB द्वारा फाइनल रिजल्ट में रोल नंबर दे दिया गया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आपका सिलेक्शन कंफर्म हो चुका है। जब तक department of education Delhi government आपका फिजिकल वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट्स का और आइडेंटिटी का नहीं कर लेता, तब तक आपका सिलेक्शन पक्का नहीं माना जा सकता। तो यहीं पर, यहाँ पर इस नोटिस में यही बातें लिखी हैं कि जो यूज़र डिपार्टमेंट है वो आपके सभी डॉक्यूमेंट की अच्छे से जांच करेंगे और उनकी सत्यता को जांचेंगे। अगर कोई भी कमी पाई जाती है तो आप स्वयं जिम्मेदार होंगे।
यहाँ पर आप कट ऑफ देख सकते हैं दोस्तों। The category wise marks scored by the last candidate provisionally nominated, nominated in the main list are as under. E W S की एक सौ आठ पॉइंट बहत्तर, यू आर की एक सौ तीस पॉइंट जीरो आठ, ओ बी सी दिल्ली एक सौ सत्रह पॉइंट जीरो पाँच, एस सी अट्ठानवे पॉइंट एक, एस टी बासठ पॉइंट सोलह। यहाँ पर पी एच ओ एच और P H V H category के कैंडिडेट्स हैं। यू आर में चौरासी पॉइंट नौ, ओ बी सी दिल्ली निन्यानवे पॉइंट बाईस, एस सी में नब्बे पॉइंट तीन, ई डब्ल्यू एस सौ पॉइंट उनतीस, you are P H V H में दोस्तों यू आर में सतासी पॉइंट अड़तालीस और एस सी में सड़सठ पॉइंट चौंसठ। इसके साथ साथ दोस्तों वेटिंग पैनल लिस्ट भी यहाँ पर जारी किया है, तो जिन साथियों का सिलेक्शन नहीं हो पाया है उनका नाम वेटिंग लिस्ट में आया है, तो उनके लिए अभी भी मौका है, क्योंकि जितने भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं ये फाइनल तक ज़रूरी नहीं है कि पहुंच जाएं, क्योंकि कुछ ना कुछ कैंडिडेट्स में हो सकता है कि कोई ज्वाइन ना करे या फिर कागज़ों में कोई कमी पाई जाए। तो जो भी सीटें बचेंगी उसके बाद इस वेटिंग पैनल लिस्ट को उठाया जाएगा dsssb द्वारा और इसमें से कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया जाएगा। Further in accordance with the service department, यहाँ पर जो सर्विस डिपार्टमेंट ने dsssb को ऑर्डर भेजा होगा दो अगस्त दो हज़ार इक्कीस को, सब्सिक्वेंट ओ एम नंबर, यहाँ पर ओ एम नंबर लिखा है, Delhi subordinate service selection board, staff selection board. The board prepare and maintains a reserve panel consisting of all candidates above minimum qualifying marks in their respective category, which shall be valid for a period of 1 year from the date of declaration of main result. दोस्तों ये जो वेटिंग पैनल बनाया है dsssb ने, ये रिजल्ट जारी होने के एक साल तक वैलिड होगा, यानी जो ये फाइनल रिजल्ट मान लीजिए आज की डेट में आया है, हम इस नोटिस में डेट देख लेते हैं कब की पड़ी है, तो 26 अप्रैल का ये नोटिस है दोस्तों, और इन्होंने dsssb ने जो वेटिंग पैनल बनाया है वो 26 अप्रैल से अगले 26 अप्रैल यानी 25 अप्रैल तक वैलिड माना जाएगा 2023 तक, तो एक साल के लिए वैलिड होता है। Out of the, uh, out of this reserve panel, DSSSB has prepared the main result list of provisionally nominated candidate, which is limited to the number of vacancies notified in the DSSSB advertisement, and the waiting panel limited to 20% of notified vacancies in the DSSSB advertisement. Both the waiting and reserve panel shall be valid for a period of 1 year from the date of declaration of the main result and shall be used for filling up the vacancy earmarked for current advertisement only and not for any vacancies getting created subsequently after issue of the current advertisement. The waiting panel limited to 20% of notified vacancies in the DSSSB advertisement is restricted to the next to the next in merit candidate subject to their fulfilling the eligibility condition as per RR. तो दोस्तों यहाँ पर ये वेटिंग लिस्ट के कैंडिडेट के रोल नंबर लिखे हैं। यूआर कैटेगरी में टोटल तिरसठ कैंडिडेट्स को वेटिंग लिस्ट में रखा गया है, उनके रोल नंबर और वेटिंग नंबर लिखा है। इसके बाद ओबीसी कैटेगरी में 19 कैंडिडेट्स हैं और एससी कैटेगरी में 40 कैंडिडेट्स हैं, अपने रोल नंबर सभी देख सकते हैं जिनका वेटिंग लिस्ट में नाम है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 2 हैं, पीडब्ल्यूडी सब कैटेगरी ओएच रहेगी, यहाँ पर 5 कैंडिडेट्स का नाम लिखा है और यहाँ पर कट ऑफ लिखी है दोस्तों वेटिंग की।
The candidature of 63 candidates has not been considered in main waiting list panel as they do not fulfill the requisite qualification as per RR terms and condition of advertisement and accordingly their candidature has been rejected by notice number 129 26 अप्रैल 2022। तो यहाँ पर दोस्तों तिरसठ कैंडिडेट्स का यहाँ पर इन्होंने रिजेक्शन लिखा है। वो तिरसठ कैंडिडेट्स की यहाँ पर लिस्ट नहीं डाली है दोस्तों, वो रिएक्शन नोटिस अलग है, वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाने वाला हूँ दोस्तों, लेकिन उसका जिक्र इस नोटिस में किया गया है। तिरसठ कैंडिडेट्स को रिजेक्ट कर दिया गया है TGT NATURAL SCIENCE की पोस्ट से, और उस जो वो जो नोटिस है वो आपको अभी मैं इस नोटिस के बाद दिखाने वाला हूँ। User department be, uh, being cadre controlling appointing authority shall strictly follow the merit based ranking of the candidate in the main list and the waiting list. तो दोस्तों ये है TGT NATURAL SCIENCE का फाइनल रिजल्ट। कुछ सिलेक्टेड कैंडिडेट्स के नाम यहाँ पर लिखे हैं, रोल नंबर, और बाकी सभी कैंडिडेट्स को वेटिंग में रखा गया है जो वेटिंग में एलिजिबल माने गए हैं। तो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स में से अगर सीटें बचती हैं तो वेटिंग पैनल को उठाया जाएगा, उसमें से कैंडिडेट्स का सिलेक्शन लिया जाएगा। तो दोस्तों ये तो था final result TGT NATURAL SCIENCE FEMALE के लिए। अब बात कर लेते हैं दोस्तों रिजेक्शन का notice TGT NATURAL SCIENCE FEMALE के लिए। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिस नंबर है एक सौ उनतीस, छब्बीस अप्रैल 2022 और TGT NATURAL SCIENCE FEMALE post code है छत्तीस बटे इक्कीस। दोस्तों ये सभी रोल नंबर टोटल यहाँ पर जो लिखे हैं तिरसठ रोल नंबर लिखे हैं, इन सभी को रिजेक्ट कर दिया गया है काफ़ी सारे रीजंस की वजह से, और किन कारणों से रिजेक्ट किया गया है वो इसी वीडियो में आप देखेंगे। सबके रोल नंबर के आगे रिमार्क लिखा है। तो दोस्तों हमें रिजेक्शन नोटिस ज़रूर पढ़ना चाहिए ताकि फ्यूचर में जो अप्लाई करेंगे कैंडिडेट्स उनको पता होना चाहिए कि किन किन कारणों से आपका कैंडिडेचर रिजेक्ट हो सकता है और क्या-क्या बातें आपको ध्यान में रखनी होंगी ताकि आप बाद में परेशानी का सामना करने से बच सकें। तो यहाँ पर कुछ रोल नंबर्स को हम रीड करते हैं कि उनके रिजेक्शन का कारण क्या है। जैसे पहला रोल नंबर है candidature rejected as E W S certificate, जिसकी डेट है बाईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, valid for the year इक्कीस बाईस, is issued after cut off date. तो यहाँ पर दोस्तों इस कैंडिडेट को इसलिए रिजेक्ट किया गया है क्योंकि इनका जो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है वो TGT NATURAL SCIENCE form भरने की जो लास्ट डेट है उसके बाद इशू किया गया है, तो इसलिए उसको वैलिड नहीं माना गया है। इसके बाद दूसरा जो रोल नंबर है रिजेक्टेड किया गया है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी, और ई डब्ल्यू एस इनका अट्ठाईस दिसंबर इक्कीस को इशू हुआ है जो कि कट ऑफ डेट के बाद है, इसलिए इनको रिजेक्ट किया गया है।
तीसरा रोल नंबर है candidature rejected in OBC Delhi category as OBC certificate 2 जुलाई 2016 का बना हुआ है, जो कि बेसिस बेस पर बना है। Her father showing caste recognise in state Bihar. तो दोस्तों यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट बहुत ध्यान से चीज़ों को समझिए दोस्तों। दिल्ली के जो गवर्नमेंट वैकेंसीज होती हैं दिल्ली में, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ ओबीसी दिल्ली सर्टिफिकेट को सभी प्रकार के बेनिफिट जो भी दिल्ली सरकार दे रही है वो मिलते हैं। अगर आपका ओबीसी सर्टिफिकेट दिल्ली से बना है लेकिन वो आपके किसी रिलेटिव के यानी फादर के या चाचा के ओबीसी सर्टिफिकेट के बेस पर बना है और आपके फादर या चाचा का सर्टिफिकेट जो है किसी और स्टेट का है, जैसे कि इस केस में है, यहाँ पर फादर का सर्टिफिकेट बिहार से है और कैंडिडेट का सर्टिफिकेट दिल्ली से है, लेकिन दिल्ली से होने के बावजूद भी उसका कैंडिडेचर रिजेक्ट हुआ है क्योंकि उसका, उसके पापा का सर्टिफिकेट बिहार का है। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट है उसे भी बिहार का ओबीसी यहाँ पर माना जाएगा, भले ही वो दिल्ली गवर्नमेंट ने जारी किया है। चौथा रोल नंबर इसलिए रिजेक्ट किया है दोस्तों क्योंकि इन्होंने ई डोजर ही अपलोड नहीं किया था। पांचवा रोल नंबर है, यहाँ पर ई डब्ल्यू एस इनकी कट ऑफ डेट के बाद है। छठे रोल नंबर में भी यही प्रॉब्लम है और सातवें रोल नंबर में भी यही है। आठवां रोल नंबर ने ई डोजर अपलोड नहीं किया है और नौवें रोल नंबर पे यहाँ पर भी E W S after cut off date है, आफ्टर कट ऑफ डेट ग्यारह बारह भी सेम है दोस्तों। तेरहवा जो रोल नंबर है, candidature rejected as disability percentage of thirty percent mention in the disability certificate is below the benchmark percentage. तो दोस्तों यहाँ पर एक नया रिएक्शन का कारण सामने आया है। इस कैंडिडेट ने डिसेबिलिटी कैटेगरी से अप्लाई किया था, लेकिन किसी भी डिसेबिलिटी कैटेगरी का बेनिफिट लेने के लिए दोस्तों मिनिमम जो डिसेबिलिटी भारत सरकार ने तय की है बेनिफिट लेने के लिए कम से कम चालीस परसेंट होनी चाहिए, चालीस परसेंट या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। इनकी जो डिसेबिलिटी है तीस परसेंट है, इसलिए इन्हें किसी प्रकार का बेनिफिट नहीं मिलेगा और इनका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया गया है। सोलहवां जो रोल नंबर है दोस्तों, candidature rejected E W S category after cut off date है और सत्रह अट्ठारह में ई डोजर अपलोड नहीं हुआ है, उन्नीस में आफ्टर कट ऑफ डेट है और चौबीस में भी आफ्टर कट ऑफ डेट है। दोस्तों कट ऑफ डेट के कारण काफ़ी सारे यहाँ पर, अ, कैंडिडेचर जो हैं कैंसिल किए जा रहे हैं, क्योंकि आपके जो सर्टिफिकेट होने चाहिए सभी प्रकार के सर्टिफिकेट वो फॉर्म भरने की लास्ट डेट से पहले बन जाने चाहिए। अगर फॉर्म भरने की लास्ट डेट निकल जाती है उसके बाद आपका कोई भी डॉक्यूमेंट इशू हुआ है तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा, आपका कैंडिडेचर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अट्ठाईसवां जो रोल नंबर है, rejected OBC Delhi category as OBC certificate issued on सात जनवरी 2022 को ओबीसी सर्टिफिकेट इनका बना है सात जनवरी 2022 को, जो कि कट ऑफ डेट से बाद में बना है, तो इनका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया गया है। उनतीस सौ तीस रोल नंबर में भी आफ्टर कट ऑफ डेट का इशू है और इकतीस से लेकर चौंतीस तक इन्होंने ई डोजर अपलोड नहीं किया है। पैंतीसवां रोल नंबर पढ़ लेते हैं दोस्तों, candidature rejected as BEd result जो आया है चौदह दिसंबर इक्कीस को आया है, जो कि कट ऑफ डेट के बाद है, यानी फॉर्म भरने के बाद इनका बीएड का रिजल्ट आया है, इसलिए इनको नहीं माना जा रहा है। छत्तीसवां नॉट अपलोडेड ई डोजर और सैंतीस नंबर पर आफ्टर कट ऑफ डेट का रीज़न है।
अड़तीसवां रोल नंबर दोस्तों वही है ओबीसी दिल्ली, इनके पापा का जो ओबीसी सर्टिफिकेट है वो बिहार से बना है, इसलिए इनको रिजेक्ट कर दिया गया है। थर्टी नाइन और थर्टी एट में after cut off date. Forty one जो रोल नंबर है, forty one serial number, candidature rejected as diploma in elementary education is not as per D triple S B corrigendum number. तो दोस्तों डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यहाँ पर इन्होंने रीज़न दिया है, इनका जो क्वालिफिकेशन है वो इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं है। फोर्टी टू और थ्री में after cut off date. Forty four में दोस्तों rejected E W S category as E W S certificate पाँच जनवरी दो हज़ार इक्कीस को बना था, इक्कीस बाईस के लिए वैलिड था दोस्तों, इसलिए इनको रिजेक्ट कर दिया गया है। और काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ने दोस्तों यहाँ पर ई डोजर ही अपलोड नहीं किया था, इसलिए उनका कैंडिडेचर रिजेक्ट किया गया है। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सत्तावनवा जो रोल नंबर है दोस्तों, सत्तावन सीरियल नंबर पर candidature rejected as B Ed special education is considered for the post of special educator only. तो दोस्तों यहाँ पर जो स्पेशल एजुकेटर्स इस वीडियो को देख रहे हैं वो ध्यान दें कि बीएड स्पेशल एजुकेशन जो डिग्री है वो सिर्फ और सिर्फ टीजीटी स्पेशल एजुकेशन में अप्लाई करने के लिए वैलिड है। टीजीटी जनरल की किसी भी पोस्ट में दिल्ली में बीएड स्पेशल एजुकेशन की डिग्री वैलिड नहीं मानी जाएगी। अगर आप पेपर दे के पास भी कर लेते हैं तो इसी तरह से आपका रिजेक्शन हो जाएगा। बहुत सारे कैंडिडेट्स पूछते हैं कि बीएड स्पेशल वाले टीजीटी एसएसटी में, TGT natural science में या टीजीटी के किसी जनरल पोस्ट में अप्लाई कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं कि बीएड स्पेशल जो डिग्री है वो सिर्फ और सिर्फ स्पेशल एजुकेटर पोस्ट के लिए वैलिड है और वो भी टीजीटी स्पेशल के लिए वैलिड है दोस्तों। अट्ठावन जो सीरियल नंबर है अट्ठावन और उनसठ और साठ दोस्तों आफ्टर कट ऑफ डेट का यहाँ पर इशू है। और इकसठ में जो ओबीसी सर्टिफिकेट है वो बिहार का है और बासठ तिरसठ में ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का यहाँ पर आफ्टर कट ऑफ डेट का इशू है। दोस्तों ये तिरसठ कैंडिडेट्स के रोल नंबर यहाँ लिखे हैं जो अलग अलग कारणों की वजह से रिजेक्ट हुए हैं। सबसे ज़्यादा जो कारण यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट के हैं जो कि कट ऑफ डेट के बाद इशू हुआ है, इसलिए सभी को रिजेक्ट किया गया है। और कुछ ने ई डोजर अपलोड नहीं किया है और ओबीसी जो है दिल्ली से बाहर का है, इसलिए रिजेक्ट किया गया है। तो दोस्तों ये सभी कैंडिडेट जो रिजेक्ट हो गए हैं तो आप अगली बार अच्छे से तैयारी करके सभी डॉक्यूमेंट को पूरे करने के बाद आप दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं अगर आपकी एज उस टाइम तक वैलिड रहती है तो। अदरवाइज़ आप किसी और डिपार्टमेंट में किसी और वैकेंसीज में अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर कीजिए दोस्तों, ताकि उनको ये समझ आए कि रिजेक्शन किन किन कारणों से होता है, ताकि वो आगे आने वाली वैकेंसीज में उन कारणों को ध्यान में रखें और अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको पहले से ही तैयार करके रखें। दोस्तों ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और टीचिंग वैकेंसीज से जुड़ी सही प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।